तो दोस्तों, अगर आप भी अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे क्रोम एक्सटेंशंस यूज़ करना चाहते हैं, कैसे यूज़ करेंगे? अगर आपने लैपटॉप या पीसी यूज़ किया है कभी और आपने क्रोम वेब ब्राउज़र यूज़ किया है तो I guarantee आपने क्रोम एक्सटेंशंस का यूज़ ज़रूर किया होगा। क्रोम एक्सटेंशंस काफ़ी सारा काम हमारा बहुत ईजिली करने में हेल्प करती हैं। अब वही चीज़ है, जितने भी यूट्यूबर्स हैं अगर वो पीसी या लैपटॉप का यूज़ करते हैं तो क्रोम एक्सटेंशंस के तौर पर vidiq या tubebuddy का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। ये हमारे यूट्यूब वीडियोस को SEO करने में काफ़ी हेल्प करता है, हमें इंस्ट्रक्ट करता है कि हमने अपने यूट्यूब वीडियोस में डिस्क्रिप्शन कैसे लगाना है, टाइटल कैसे ऐड करना है, टैग्स कैसे यूज़ करने हैं, इस सारा कुछ करने में ये क्रोम एक्सटेंशंस हमारी काफ़ी हेल्प करती हैं। अब अगर आप एंड्रॉयड स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं और सेम चीज़ आप अप्लाई करना चाहते हैं, चूँकि एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे अवेलेबल क्रोम वेब ब्राउज़र इन क्रोम एक्सटेंशंस को सपोर्ट नहीं करता, तो अगर आपको अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे क्रोम एक्सटेंशंस यूज़ करनी है तो उसके लिए थोड़ा सा आपको एक्सट्रैक्ट टूल की ज़रूरत पड़ेगी, वो डाउनलोड करना होगा। उसके लिए आप प्ले स्टोर पे चले जाइए और वहाँ पे आपको टाइप करना है Yandex web browser. Yandex web browser type करके आप सर्च कर लें। जैसे आप सर्च करेंगे, सर्च रिजल्ट्स में आप देखेंगे स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है, आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इंस्टॉल पे क्लिक करेंगे ये एप्लीकेशन डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा और आपके एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे इंस्टॉल भी हो जाएगा। इंस्टॉल करने के बाद आप इसको ओपन करें, थोड़ी सी टेम्परेरी परमिशंस मांगेगा, वो आप अलाउ कर दें। अलाउ करने के बाद आपको क्या करना है, आपको क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल करना है। तो सिंपली पहले से ही आप नीचे 3 डॉट्स पे क्लिक करते हुए इसको डेस्कटॉप मोड पे ओपन करें एंड then search button पे टाइप करें web store. Web store type करके सर्च करें, जो भी लिंक आएगा उस पर क्लिक करें एंड then आपको वहाँ पे अपनी उस क्रोम एक्सटेंशंस को ऐड करना है जो भी आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। तो वहाँ पे सर्च बटन पे जाइए, उस क्रोम एक्सटेंशन को सर्च कर लीजिए। सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद आपको वहाँ पे दिखाई देगी, क्लिक करते हुए आप ऐड टू क्रोम कर दीजिए और आपकी वो क्रोम एक्सटेंशन इंस्टॉल हो जाएगी। अगर आप चाहें तो एक से ज़्यादा क्रोम एक्सटेंशन वो भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अब मान लीजिए बाद में आपको इनको डिसेबल इनेबल करना है, वो भी आप कर पाएंगे। नीचे 3 डॉट्स पे क्लिक करते हुए वहाँ एक्सटेंशंस पे जाके आप चाहे तो आप उनको डिसेबल या इनेबल कर सकते हैं। एक बार इंस्टॉल हो जाने के बाद अब अगर आप किसी भी वेबसाइट को ओपन करेंगे तो ये क्रोम एक्सटेंशंस आपको यूज़ करनी है तो आप उसको इनेबल रखें, अगर आपको यूज़ नहीं करनी है तो आप उसको डिसेबल भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने एंड्रॉयड स्मार्टफोन पे बहुत ही आसानी से किसी भी क्रोम एक्सटेंशंस को यूज़ कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन पे हिट कर सकते हैं ताकि जैसे ही कोई भी नया वीडियो आता है हमारे एंड से आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care.